नमस्ते, मेरा नाम है Avinash Aryan, आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। लाला यानी कि Shahid Afridi पाकिस्तान के दिग्गज खिलाड़ी रह चुके हैं और Shahid Afridi ने Team India की जमकर तारीफ की है, जसप्रीत बुमराह की तारीफ की है, Virat Kohli को बधाई दी है, rohitsharma को ग्रेट कैप्टनसी के लिए बधाई दी है और बधाई दी है Team India के उन सारे फैंस को जिन्होंने Team India को हमेशा सपोर्ट किया और Team India के इस जीत के वो सबसे बड़े भागीदार भी बने। आपको बता दूं कि ट्विटर का सहारा लेते हुए Shahid Afridi ने लिखा कि Team India की इस जीत में सबसे बड़ा योगदान अगर किसी खिलाड़ी का है तो वो है जसप्रीत बुमराह, rohitsharma और Virat Kohli का। rohitsharma का एक्सेप्शनल करियर रहा है, बतौर कप्तान, बतौर खिलाड़ी के तौर पर वो अव्वल हमेशा रहे हैं। Virat Kohli ने आज के मुकाबले में शानदार बल्लेबाजी की जिसकी बदौलत Team India ने शानदार मुकाबला अपने नाम किया और Virat Kohli के एक्सेप्शनल करियर पर भी उन्होंने हाईलाइट किया और उन्होंने बताया कि Virat Kohli और rohitsharma दोनों Team India के दिग्गज खिलाड़ी रहे और एक लंबे अरसे तक Team India की जीत के सबसे बड़े नायक भी रहे हैं। साथ में जसप्रीत बुमराह की शानदार गेंदबाजी की भी उन्होंने तारीफ की। बोला कि जसप्रीत बुमराह ने जिस तरीके से Team India को पूरी तरह से वर्ल्ड कप में लीड किया, पेस अटैक को लीड किया, वो काबिले तारीफ है और मेरे ख्याल से जसप्रीत बुमराह इस समय वर्ल्ड के सबसे बेस्ट पेसर है और Team India की कामयाबी में जसप्रीत बुमराह का अहम योगदान है। मैं आपको बता दूं कि Shahid Afridi Shahid Afridi ने Virat Kohli और rohitsharma के करियर की तारीफ इसलिए की क्योंकि दोनों ने संन्यास ले लिया है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट अब Virat Kohli और rohitsharma खेलते हुए आपको नहीं दिखेंगे। इंटरनेशनल क्रिकेट की मैं बात कर रहा हूं, आईपीएल तो खेलते हुए रहेंगे, लेकिन T twenty international cricket career का खत्म, खात्मा जो है वो अब हो चुका है। रोहित और विराट दोनों ने संन्यास का ऐलान कर दिया है और इससे ज्यादा खूबसूरत अवसर हो ही नहीं सकता था कि आप वर्ल्ड कप एक ट्रॉफी जो है आपके एक हाथ में है और दूसरे हाथ में जो है प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड आपके पास है। तो Virat Kohli के एक्सेप्शनल करियर के लिए Shahid Afridi ने उन्हें खूब बधाइयां दी है और एज ए कैप्टन के तौर पे और एज ए प्लेयर के तौर पे ट्रॉफी जीतने के लिए rohitsharma को भी उन्होंने बधाई दी है। तो बधाई के पात्र जो है वो सारे के सारे खिलाड़ी है, चाहे वो हार्दिक पांड्या हो, चाहे वो अर्शदीप सिंह हो, चाहे मोहम्मद सिराज हो, चाहे कुलदीप यादव हो, चाहे अक्षर पटेल हो, चाहे ऋषभ पंत हो, हर खिलाड़ी ने अपना योगदान दिया है और इसी की वजह से Team India ने मुकाबला जीता। वर्ल्ड कप चैंपियन हम लोग बन चुके हैं और उम्मीद करेंगे कि 2026 में जब इंडिया और श्रीलंका दोनों साथ में मेजबानी करेगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का, तो वहां भी Team India झंडे गाड़े, जीत के झंडे गाड़े और वर्ल्ड कप ट्रॉफी अपने ही पास रखे, इसे डिफेंड भी करे। लेकिन 2026 में तब rohitsharma और Virat Kohli Team India के लिए नहीं खेलेंगे, यंग खिलाड़ी खेलेंगे और उसी पर Team India की दारोमदारी भी होगी। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद, लव you.